तो जय हिंद बच्चों, लेकर आ चुका हूँ मैं आप लोगों के लिए आज mole concept का वीडियो, जहाँ पे आज हम डिस्कस करने वाले हैं mole concept को, ऑफ कोर्स, है ना। तो चलिए mole concept में सबसे पहले एक छोटी सी चीज बता दूँ आप लोगों को, जिसको हम कहते हैं एवोगाड्रो लॉ, ठीक है। तो एवोगाड्रो लॉ को समझने के लिए बड़ी छोटी सी चीज है, समझ लीजिएगा, ठीक है। देखिए, अगर मैं आपसे ये कहता हूँ, सबसे पहले डेफिनेशन लिखिए एक बार, ठीक है, मैं बोल रहा हूँ, लिखिए फटाफट। Equal volumes of all gases at the same temperature and pressure contain the same number of molecules. अब बात आती है क्या हो गया सर, हमें तो कुछ समझ में नहीं आया, तो हम समझाते हैं ना भाई। देखो इधर आप ले लो भैया दो लीटर ऑक्सीजन, हाँ हाँ लिक्विड के फॉर्म में ऑक्सीजन ले लो, ठीक है, दो लीटर। फिर हमने बोला कि दो लीटर ले लो, चलो नाइट्रोजन, क्या बात समझ में आई, ठीक है। तो हमने यहाँ पे दो अलग-अलग तरह के गैस लिए हैं, लेकिन अगर आप नोटिस करो तो दोनों का वॉल्यूम सेम है। क्या है आपके पास दोनों का वॉल्यूम सेम है। अच्छा, अब ध्यान रखना है आपको कि अगर वॉल्यूम सेम है, ध्यान से, अगर वॉल्यूम सेम है तो उनमें जो नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स होंगे, यस नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स वो भी आपके पास सेम होंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपसे कहता हूं कि दो लीटर ऑक्सीजन में पांच हजार मॉलिक्यूल्स हैं, एक एग्जाम्पल के तौर पे बताया मैंने आपको, समझ में आ रही है ना बात, कि अगर दो लीटर ऑक्सीजन में जो आपके पास मॉलिक्यूल्स हैं वो पांच हजार हैं, फाइव थाउजेंड हैं, तो दो लीटर नाइट्रोजन में भी, यस दो लीटर नाइट्रोजन में भी आपके पास फाइव थाउजेंड मॉलिक्यूल्स होने वाले हैं। समझ में आई बात इतनी? डन है, ठीक है। बट द कंडीशन इज, अभी जो डेफिनेशन लिखवाया उसमें क्या था, उसमें क्या था आपके पास, temperature, temperature and pressure, yes temperature and pressure must remain constant, yes ये दोनों चेंज नहीं होने चाहिए। क्या इतनी बात समझ में आई? डन है, ठीक है, ओके ग्रेट। तो इसके पे क्वेश्चंस कैसे कैसे आता है, तो क्वेश्चन ऐसा पूछ लेगा, जैसे अभी इसी की बात बोला मैंने, बोला दो लीटर ऑक्सीजन में फाइव थाउजेंड मॉलिक्यूल्स हैं, समझ में आ रही बात, ये मैंने दिया। फिर मैंने आपसे पूछा कि भैया आप मुझे बताइए सेवन लीटर नाइट्रोजन में, सेवन लीटर नाइट्रोजन में हाउ मेनी मॉलिक्यूल्स। अब, अब बात आती है यहाँ पे कॉन्सेप्ट लगाना पड़ेगा क्या, एवोगाड्रो लॉ का, कि वॉल्यूम तो भैया दोनों का अगर इक्वल होता है तो मॉलिक्यूल्स भी इक्वल होते हैं। तो मैं यहां से हंड्रेड परसेंट कह सकता हूं, मुझे नाइट्रोजन का कैलकुलेट करना है तो मैं ऐसे बोलूंगा Two litre of nitrogen contains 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 how much? Yes, five thousand molecules. तो यहाँ से मैं यूनिटरी लॉ लगाऊँगा, समझ में आ रही है यूनिटरी मेथड। तो यहाँ से पहले मैं वन लीटर का निकाल लूँगा और फिर जितने लीटर का निकालना है उतने से मैं मल्टीप्लाई कर लूँगा भाई, ठीक है ना। नहीं आता है तो सीख लो इसको, ये जिंदगी है, ये हर मोड़ पे काम आने वाला है आपके पास, रियल लाइफ में भी और रियल लाइफ में भी, बोले तो यहाँ पे थ्योरी वाले काम में भी और प्रैक्टिकल वाले काम में भी, जिंदगी में भी। तो दो लीटर नाइट्रोजन के पास इतने सारे मॉलिक्यूल्स थे, तो एक लीटर के पास कितने हो जाएँगे भाई? तो five thousand divided by two molecules, yes, ठीक है, ये वाली चीज डिवाइड में जाती है, गॉट it, okay. अब एक लीटर का पता चल गया तो सेवन लीटर के पास कितना हो जाएगा? So seven litre of nitrogen will contain और contains, yes, five thousand divided by two multiply seven, मतलब एक लीटर में जितना था उसको सेवन से मल्टीप्लाई कर दो और आपका काम जो है वो बन जाने वाला है, ठीक है ना। ओके ग्रेट, इससे उड़ा दो, कितना हो गया ट्वेंटी फाइव डबल जीरो, फिर मल्टीप्लाई सात, पच्चीस सत्ते एक सौ पिछहत्तर, ओके ग्रेट, और ये डबल जीरो, तो इतना मॉलिक्यूल्स जो है आपके पास निकल कर आ जाने वाला है। बताइए किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं ना, डन है, ओके ग्रेट। तो अगर आपको एवोगाड्रो लॉ समझ में आ गया है तो चलिए फिर आगे बढ़ जाते हैं हम, और आगे की जो कहानी हमें देखने को मिलेगी वो mole concept है। mole concept में एक छोटी सी कई बार डेफिनेशन जो है आपसे वो पूछा गया है, तो समझिएगा ए एम यू की डेफिनेशन, इसको हम बोलते हैं, पहले हम इसको सिंपली you से डिफाइन करते थे, रिप्रेजेंट करते थे, जिसका मतलब था यूनिफाइड मास, ठीक है ना, जिसका मतलब था यूनिफाइड मास। बट अब इसको हम A M C, A M U से रिप्रेजेंट करते हैं, जिसका मतलब है atomic, atomic mass unit, atomic mass unit, ठीक है। चलिए इसकी डेफिनेशन कई बार पूछी गई है तो फटाफट हम आपको डेफिनेशन बता देते हैं, समझाएँगे भी, टेंशन मत लीजिए, सिर्फ डेफिनेशन लिखवाएँगे नहीं, ठीक है ना। इसका कहने का मतलब है mass of, mass of one twelfth, one twelfth of carbon, of carbon twelve atom is one A M U. बस इतना ही डेफिनेशन याद रखनी है, कोई दिक्कत नहीं है, मैं समझा देता हूँ इस लाइन को, छोटी सी बात है। तो कहता है एक ये ए एम यू कुछ और नहीं है, मास है। कितना मास है? वन ट्वेल्थ। कितना? वन ट्वेल्थ। किसका? कार्बन ट्वेल्व के वन एटम का। कार्बन ट्वेल्व के वन एटम के, ध्यान रखेगा। अब कार्बन ट्वेल्व क्या है सर? तो आपने आइसोटोप्स पढ़े होंगे, अब आइसोटोप्स होते हैं क्या है, जिसके आपके पास, अ, क्या कहते हैं इसको, एटॉमिक नंबर तो सेम होते हैं, एटॉमिक नंबर आपके पास सेम होते हैं, बस जो मास नंबर होता है, मास नंबर वो डिफरेंट होते हैं, मास नंबर जो होते हैं वो आपके पास डिफरेंट होते हैं, ठीक है इतनी बात। तो उसी तरह से कार्बन के तीन आइसोटोप्स होते हैं, कार्बन के एटॉमिक नंबर छह, एटॉमिक नंबर छह और फिर से एटॉमिक नंबर छह, carbon carbon carbon, atomic number छह, एटॉमिक नंबर छह, एटॉमिक नंबर छह, और आपके पास मास बारह तेरह चौदह ऐसे एग्जिस्ट करता है ये। तो हम कि-, कौन से वाले कार्बन की बात कर रहे हैं, हम इस वाले कार्बन की बात कर रहे हैं जिसका मास कितना है बारह, इसलिए यहाँ पे सी ट्वेल्व लिखा गया। तो इसके एक एटम का मास जो होता है, ध्यान रखिएगा, इसके एक एटम का जो मास होता है वो होता है, अच्छा उसका वन ट्वेल्थ करना है, मतलब ट्वेल्व से ऐसे वन ट्वेल्थ ऑफ कार्बन के वन एटम का मास, और वो होता है one point nine nine two four, आगे नाइन नाइन ले सकते हैं, टू फोर भी होता है, और इंटू में टेन की पावर, ध्यान रखिएगा minus twenty three gram. Yes, this is in gram. जब आप इसे इसको डिवाइड कर देते हैं तो आपके पास रिजल्ट मिलता है one point six six into ten to the raise power minus twenty four gram. बस ये याद रखने की चीजें और कुछ नहीं, तो ये वन ए एम यू की वैल्यू हो गई। समझ में आई बात इतनी? डन है, ठीक है, ग्रेट। अब आगे चलते हैं। ये तो निकाला हमने किसको, वन ए एम यू को। समझ में आ रही बात, वन ए एम यू की, ठीक है। अब इसी तरह से हमारे पास एवोगाड्रो अंकल ने एक एवोगाड्रो नंबर दिया था, एवोगाड्रो नंबर दिया था। तो एवोगाड्रो नंबर का कहना क्या है समझाता हूं। इनका कहना है कि अगर आप किसी भी चीज के एक मोल की बात करते हैं, अच्छे से समझिएगा, mole concept अब स्टार्ट हो चुका है, ठीक है ना, अच्छे से समझिएगा। एक मोल की बात करते हैं तो उसमें हमेशा six point zero two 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 three भी लिख सकते हैं आप, into ten to the raise power twenty three entities होंगे। एंटिटीज मतलब क्वांटिटी, ठीक है ना, एंटिटीज होंगे, नंबर्स होंगे, एक तरीके से आप नंबर्स को रिप्रेजेंट करेंगे, इतने सारे होंगे। जैसे आप बोलते हैं कि यार सेंचुरी, तो वन सेंचुरी का क्या मतलब समझते हैं आप, है ना, समझ रहे हैं इन चीजों को। वन सेंचुरी का मतलब क्या हो गया, हंड्रेड। अब हंड्रेड वो कुछ भी हो सकता है, किसी भी, अ, चीज के बारे में बात कर सकते हैं, किसी के एज के बारे में बात कर सकते हैं, किसी के, अ, क्रिकेट में रन के बारे में बात कर सकते हैं, समझ में आ रही है बात। उसी तरह से यहाँ पे एंटिटीज की बात करेंगे हम, तो वो भी एक नंबर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं कि इतने सारे होते हैं एक मोल में। समझ में आ रही बात। जैसे हमने इसी तरह नॉर्मल एक डेली लाइफ में जो हम यूज करते हैं वन डजन, वन डजन भैया हमको एक दर्जन केला दे दीजिए, बनाना, समझ आ रही बात। उसमें कितने होते हैं, ट्वेल्व पीस, ये भी ट्वेल्व किसको रिप्रेजेंट करता है, एंटिटीज को। अब जरूरी तो नहीं है सिर्फ मैं बनाने के लिए यूज करूं भैया, कहीं भी जाऊं मैं वन डजन यूज कर सकता हूं किसी भी क्वांटिटी के लिए। उसी तरह से एक नंबर है, yes this is your, uh, this is a number which represents one mole of anything.
ठीक है ना। जनरली हम यहाँ पे एटम्स, मॉलिक्यूल्स ऐसी चीजों की बात करेंगे तो वो कोई टेंशन वाली बात नहीं है, धीरे धीरे आपको समझ में आ ही जाने वाला है। समझ में आ रही बात? डन है, ठीक है, ओके ग्रेट। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है, इसको एवोगाड्रो नंबर के नाम से जाना जाता है और कई बुक में एन ए से रिप्रेजेंट किया गया और कई जगह पे एन जीरो नॉट से रिप्रेजेंट किया गया। जनरली मैं एन ए से करूंगा, ध्यान रखिएगा नंबर कौन सा है, एवोगाड्रो वाला। समझ में आई क्या? चलो भाई आगे बढ़ा जाए। अब यहाँ पे आपको वैसे तो एटॉमिक मास गिवन होते हैं, बट फिर भी आपको मैं सजेस्ट करूंगा वन से लेकर ट्वेंटी तक एटलीस्ट याद रखें। जैसे कि हाइड्रोजन का वन होता है, हीलियम का चार होता है, लिथियम का सात होता है, बेरिलियम का शायद नौ होता है, हाँ नौ होता है, और बोरोन का ग्यारह होता है, टेन पॉइंट एट होता है, तो इलेवन राउंड ऑफ करके लिख रहा हूँ। कार्बन का बारह होता है, नाइट्रोजन का चौदह होता है, ऑक्सीजन का सोलह होता है, और क्या बचा, ऑक्सीजन के बाद फ्लोरीन के बाद उन्नीस ले लीजिए, नियॉन ले लीजिए, शायद बीस होता है, नहीं तो इक्कीस ले देख लीजिएगा एक बार, कंफर्म कीजिएगा प्लीज़, वैसे कोई दिक्कत नहीं है, बीस ही होगा जहाँ तक मुझे आइडिया है। और सोडियम का ट्वेंटी थ्री, मैग्नीशियम का ट्वेंटी फोर, एल्यूमिनियम का ट्वेंटी सेवन, सिलिकॉन का twenty eight, phosphorus thirty one, ये ट्वेंटी सेवन है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद आ जाएगा sulphur thirty two, chlorine, chlorine का याद रखिएगा थर्टी फाइव पॉइंट फाइव होता है। फिर आर्गन, आर्गन का फोर्टी होता है, पोटेशियम का थर्टी नाइन होता है और फिर कैल्शियम का फोर्टी होता है। तो ये आपको मैंने बीस तक बताया, वैसे आपके पास और भी कुछ फ्रीक्वेंट आएंगे, आपको वैसे एटॉमिक मास की टेंशन नहीं लेना, गिवन होंगे, बट ये याद रखिएगा तो सही है, वैसे नहीं भी याद रखिएगा तो भी कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है ना। ओके, अगर हम आगे की बात करते हैं यहाँ पे तो कुछ चीजें हैं प्रॉपर तरीके से समझिएगा। एक होता है फॉर्मूला मास, ठीक है ना, फॉर्मूला मास, या फिर इसी को जनरली हम मॉलिक्यूलर मास के नाम से जानेंगे। How to calculate बहुत अच्छे से समझिएगा, मॉलिक्यूलर मास। जैसे मैंने बोला कार्बन डाइऑक्साइड, तो कार्बन डाइऑक्साइड का मास कितना होता है, वन मोल का मास कितना होता है, वन मोल भी समझाऊंगा। तो इसका मास जो निकालते हैं ऐसे, कार्बन का भी बोला मैंने आपके पास ट्वेल्व होता है प्लस में, एक ऑक्सीजन का सिक्सटीन होता है, ऑक्सीजन के एक एटम का, ठीक है। तो इसको जब दो हो गए है ना, तो दो हो गए तो कितने हो गए, थर्टी टू, तो थर्टी टू और टू से मल्टीप्लाई करने के बाद, ठीक है ना, अब इन दोनों को ऐड कर दीजिए फोर्टी फोर ग्राम। समझ में आ रही होगी बात, डन है। उसी तरह से मान लीजिए आपके पास एच टू ओ हो गया, एच टू ओ हाइड्रोजन का एक होता है, लेकिन दो हाइड्रोजन है, दो लूंगा बीच में प्लस, फिर कितना होगा ऑक्सीजन का सिक्सटीन, टोटल एटीन ग्राम। समझ में आ रही होगी बात, ठीक है। चलिए मान लेते हैं कैल्शियम कार्बोनेट है, अब इसमें क्या क्या है, कैल्शियम है, कैल्शियम का फोर्टी होता है, बीच में आपको प्लस लगाना है, कार्बन का ट्वेल्व होता है और फिर ऑक्सीजन का होता है सिक्सटीन है, लेकिन थ्री है तो सिक्सटीन थ्री जा फोर्टी एट, ऐड कर दीजिए कितना हो जाएगा, अड़तालीस बारह साठ चालीस सौ, हंड्रेड ग्राम।
समझ में आ रही होगी बात? डन है, हंड्रेड ग्राम। ओके, आगे चलिए। इस तरह से आपके पास मान लीजिए हमने दे दिया आपके पास सोडियम कार्बोनेट, सोडियम का कितना होता है ट्वेंटी थ्री, तो दो है तो फोर्टी सिक्स लूंगा, कार्बन का बारह और सोलह या अड़तालीस, कोई दिक्कत भाई? ऑक्सीजन के तीन है, ठीक है ना, कितना हो गया हंड्रेड सिक्स, जोड़ दीजिए ग्राम में मोज लीजिए। नेक्स्ट आपके पास मान लीजिए C six H twelve O six है, कहने का मतलब क्या है, दिस इज योर ग्लूकोज, ठीक है ना, this is your glucose. Carbon का बारह, बारह छक बहत्तर, प्लस में हाइड्रोजन का एक होता है, लेकिन बारह है तो बारह से इंटू कर लेंगे। ऑक्सीजन का एक होता है, सॉरी सोलह होता है, तो सिक्सटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नाइन्टी सिक्स, ऐड कर दीजिए, आपको मिलेगा वन एटी ग्राम। आगे चलिए, C twelve H twenty two O eleven, समझ में आ रही होगी बात क्या है ये, C twelve H twenty two O eleven, इसका नाम है सक्रोज, शुगर कह लीजिए सिंपली, ठीक है ना। चलिए कार्बन का बारह से बारह मल्टीप्लाई करेंगे एक सौ चौवालीस, वन फोर्टी फोर, बीच में प्लस हाइड्रोजन का बाईस हो गया, ऑक्सीजन का सोलह से ग्यारह को मल्टीप्लाई कर लेंगे, सोलह दो एक सौ साठ और सोलह एक सौ छियासी, हंड्रेड एटी सिक्स, इन सबको ऐड कर दीजिएगा, थ्री फोर्टी टू ग्राम निकल कर आ जाएगा। तो कुछ इस तरह से आपको मॉलिक्यूलर मास निकालना आना चाहिए। और जो इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट करते हैं, जैसे कि सोडियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, आपके पास एल्युमिनियम हो गया, है ना, आयरन हो गया, कुछ हीलियम हो गए, नियॉन हो गए, आर्गन हो गए, इनके मॉलिक्यूलर मास एम एम से रिप्रेजेंट करेंगे। मॉलिक्यूलर मास कुछ और नहीं, इनका जो एटॉमिक मास होते हैं वही होते हैं। जैसे इसका ट्वेंटी थ्री, इसका ट्वेंटी फोर हो गया, एल्यूमिनियम का ट्वेंटी सेवन हो गया, आयरन का आपके पास फिफ्टी सिक्स होते हैं या फिर फिफ्टी सिक्स पॉइंट फाइव, शायद पॉइंट फाइव ही बता दूंगा है या नहीं है। हीलियम का चार हो गया, नियॉन का आपके पास ट्वेंटी हो गया, आर्गन का फोर्टी हो गया, और ये क्या बता दिया था मैंने, आर्गन के बाद ईटीसी है। चलिए कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है, ओके ग्रेट। तो कुछ इस तरह से आपके पास मॉलिक्यूलर मास आपको निकालना आना चाहिए, क्योंकि अभी हम mole concept में बड़े ही फ्रीक्वेंटली से यूज करने वाले हैं। The most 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 important चीज बताने जा रहा हूं, बहुत अच्छे से समझिएगा, यस बहुत ही अच्छे से समझिएगा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज समझाने जा रहा हूं अभी मैं आप लोगों को, ठीक है। तो सबसे पहला है मोल, यस मोल्स की बात करेंगे। तो अभी ऊपर भी बताया कि एक मोल में कितने एंटिटीज होते हैं, ये बताया मैंने आप लोगों के। But how will you calculate mole, वो कंडीशन बताने जा रहा हूं, वो फॉर्मूला बताने जा रहा हूं। तीन फॉर्मूले बताऊंगा, यस तीन फॉर्मूले बताऊंगा। Number of first formula in terms of, बहुत अच्छे से समझिएगा, इन टर्म्स ऑफ मास बोले तो ग्राम के टर्म्स में बताऊंगा। इसका नंबर ऑफ मोल्स को जनरली मैं रिप्रेजेंट करता हूं स्मॉल एन से, किससे, स्मॉल एन से। तो यहां पे मैं लिखूंगा number of moles Is equal to जितना मास गिवन होंगे, यस गिवन मास अपॉन में, अपॉन में molecular mass, given mass upon में molecular mass will be your number of moles. क्या इतनी बात समझ में आ गई? अभी से आगे से मतलब मैं क्या करूँगा, नंबर ऑफ मोल्स के जगह मैं शॉर्ट में ज्यादा टाइम ना लगे इसलिए मैं स्मॉल एन से रिप्रेजेंटेशन दूँगा। गिवन मास को मैं डब्ल्यू से रिप्रेजेंट दूँगा, डब्ल्यू से, और मॉलिक्यूलर को मास को मैं कैपिटल एम से रिप्रेजेंट दूँगा। क्या इतनी बात समझ में आ गई? डन है, ठीक है। तो नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला मैं लिखूँगा गिवन मास अपॉन में molecular mass, given mass upon में मॉलिक्यूलर मास। क्या इतनी सी बात समझ में आ गई? डन है, ठीक है, ग्रेट। चलिए आगे की बात करते हैं। ये हुआ first formula in terms of mass. Second formula in terms of, in terms of कैसे अप्लाई करना है वो हम आपको बताएँगे, टेंशन मत लीजिए। In terms of, uh, atoms, yes atoms, या फिर उसके जगह पे आपके पास कुछ भी मॉलिक्यूल्स वगैरह जो है वो गिवन हो सकते हैं। तो फिर से वही चीज है आपके पास, नंबर ऑफ मोल्स। अब नंबर ऑफ मोल्स जब एटम्स के टर्म में है, देखिए मास के टर्म में था तो गिवन मास था और अपॉन में मॉलिक्यूलर मास, तो जब एटम्स के टर्म्स में है तो ऊपर क्या आएँगे, given number of atoms, given number of atoms, मतलब कितने एटम्स आपको गिवन है, इसके जगह मॉलिक्यूल्स भी हो सकते हैं, बताऊँगा कैसे, टेंशन मत लीजिए। डिवाइडेड बाय में, डिवाइडेड बाय में Avogadro number, yes divided by में एवोगाड्रो नंबर। अगर आप इन दोनों फॉर्मूले को थोड़ा सा रिलेट करने की कोशिश करें तो आपको पता चलेगा जो इन दोनों के डिनोमिनेटर में है वो आपको पहले से मालूम होगा। आई हाई हाई, देखिए इसके एवोगाड्रो नंबर आपको मालूम है six point zero two twenty ten to the raise power twenty three. Similarly molecular mass आपको कैलकुलेट करना सिखा दिया है, जिसका भी, जिसकी भी बात करेंगे, तो ये डिनोमिनेटर वाली चीज आपको हमेशा मालूम होगा, ठीक है, और ऊपर वाली चीजें गिवन होंगी, फिर हम तुरंत निकाल देंगे। चलिए थर्ड नंबर के फॉर्मूले पे पहुँच जाते हैं, ठीक है। और थर्ड नंबर के फॉर्मूले में जो आपको देखने को मिलेगा वो क्या है भाई, in terms of volume, yes in terms of volume. थोड़ा सा कम यूज करेंगे इस वाले फॉर्मूले को, यस थोड़ा सा कम यूज करेंगे, ठीक है ना, थोड़ा सा, तो ध्यान रखिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ से फिर से हमारे पास नंबर ऑफ मोल्स निकालेंगे यहाँ से, तो नंबर ऑफ मोल्स किसके इक्वल हो जाएगा भैया, तो number of <coughs> number of moles जो है हमारे पास इक्वल हो जाएँगे गिवन वॉल्यूम के। यस, ऊपर हमेशा क्या है आपके पास, गिवन वॉल्यूम है, तो सर नीचे भी तो हमें पता होगा। <laughs> यस पता होगा, नीचे वाला हमेशा आपको पता होगा। वॉल्यूम एट एसटीपी लेना है, वॉल्यूम एट एसटीपी लेना है। तो अब ये चीज तो आपको तो नहीं पता, तो सर हमें बता दीजिए। तो वॉल्यूम एट एसटीपी आपको याद रखना है कितना भैया, 22.4 लीटर, याद हुआ, 22.4 लीटर, मतलब हमेशा फिक्स से नीचे क्या आएँगे, twenty, अ, टू पॉइंट फोर लीटर। अच्छा इसको सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन दे दूँ क्या इन टर्म्स ऑफ एटम्स वाले को, चलिए, तो नंबर ऑफ मोल्स के लिए नो डाउट एन रहने वाला है। गिवन नंबर्स के लिए सिंपल एन लिख देता हूँ, और एवोगाड्रो आपको बता ही दिया था अभी ऊपर, एन ए से रिप्रेजेंट करेंगे। समझ में आई बात? तो ये एक फॉर्मूला हो गया, ठीक है, ओके। अब इसको भी कुछ सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन दे दूं। नंबर ऑफ मोल्स के लिए तो एन ही है, गिवन वॉल्यूम के लिए वी लिख देता हूं और नीचे फिक्स कर देता हूं 22.4, झंझट ही खत्म। समझ में आई बात? तीनों फॉर्मूले, इन तीनों में से जो पहला और दूसरा फॉर्मूला है, first and second are the most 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 important formulas that you will use frequently. Yes, the most important formula, the first one that is in terms of mass and the second one which is in terms of number of atoms और you can say molecules. क्या इतनी सी बात समझ में आ गई? डन है। अब बात आती है सर हमें तो कोई दिक्कत नहीं है इनसे, हमको तो ये इतना तक तो समझ में आ गया है, लेकिन प्रॉब्लम हमें होती है numericals में। यस, जब मोल्स के, अ, क्वेश्चंस आ जाते हैं तब हमें थोड़ी सी गड़बड़ी होती है। तो समझिएगा कैसे हम इन फॉर्मूले से डील करते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस आपको गिवन हो सकते हैं, ठीक है ना। चलो तो फटाफट हम क्वेश्चंस की ओर बढ़ जाते हैं। तो आपको अभी तक जो बताया मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूले जो यूज होंगे वो पहला और दूसरा है। तो मैं क्या करूंगा, number of moles is equal to given mass upon में मॉलिक्यूलर मास, दूसरा number of moles is equal to given number of atoms upon में एवोगाड्रो नंबर। ये दोनों फॉर्मूले मैं लिख लूंगा। क्या इतनी सी बात समझ में आई? ये दोनों ही फॉर्मूले में क्या करूंगा, लिख लूंगा, ठीक है ना। ये दोनों ही फॉर्मूले में लिख लूंगा। और अब क्या करना है इन दोनों फॉर्मूले को लिखने के बाद, पहले क्वेश्चन तो दो यार। चलो क्वेश्चन देते हैं। चलो देखो, हमने आपसे बोला find, find, find number of moles, N मतलब नंबर ऑफ मोल्स किसका, हम्म, कितना दे दूं, अठारह पच्चे नब्बे, नब्बे अठारह कम कर देते हैं, अठारह चौक बहत्तर, बहत्तर नौ इक्यासी कर लेते हैं, eighty one gram of water ऐसे करके दिया रहेगा। तो ये पहले इस वाले फॉर्मूले के बेस पे दिया मैंने आप लोगों की, नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला है मास के टर्म में, तो मास वाला ही फॉर्मूला लगने वाला है, इसमें एटम्स का कोई चक्कर नहीं है, ठीक है ना। तो नंबर ऑफ मोल्स निकालना है, तो नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला क्या होता है, गिवन मास, ऊपर में क्या है गिवन मास, और गिवन मास क्या है 81 डिवाइडेड बाय में ग्राम में लिख सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। नीचे में मॉलिक्यूलर मास, तो किसका मॉलिक्यूलर मास, किसका नंबर ऑफ मोल्स निकालना है, वाटर का। तो वाटर का फॉर्मूला क्या होता है, एच टू ओ, तो एच टू ओ का निकालेंगे 2, हाइड्रोजन का 2 और इसका 16 भी निकाल कर बताया था ना, 18 ग्राम, ठीक है। तो 18 ग्राम नीचे लिख लेंगे, तो ये आ जाएगा N is equal to gram से ग्राम, हमेशा ये यूनिटलेस होता है तो टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं है, number of moles is unitless, ठीक है। 18 से डिवाइड कर दो, कितना आ जाएगा, 4.5 मोल, खत्म बात। समझ में आई बात, डन है। तो नंबर ऑफ मोल्स कितना आया, 4.5, नंबर ऑफ मोल्स कितना आया, 4.5, नंबर ऑफ मोल्स कितना आया, 4.5, ग्रेट।
चलिए सर ऐसा कीजिए, क्या इससे हमें कुछ और तरीके से घुमा फिरा कर क्वेश्चन पूछा जा सकता है? बिल्कुल सर पूछा जा सकता है। आपसे गिवन मास पूछा जा सकता है। यस, गिवन मास पूछा जा सकता है। ऐसे बोल देंगे जैसे अभी नंबर ऑफ मोल्स आपसे निकलवाया, अब आपसे नंबर ऑफ मोल्स नहीं निकलवाएगा। यस, अब आपको नंबर ऑफ मोल्स दे देगा और बताएगा बताओ गिवन मास कितना है, बताओ गिवन मास कितना है। तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है इसी को उल्टा करके। देखिए मॉलिक्यूलर मास आपसे पूछेगा नहीं क्योंकि वो आपको हमेशा पता होगा। तो यहाँ पे दो ही चीज बच गए, एक स्मॉल एन और एक ए डब्ल्यू गिवन मास और एक नंबर ऑफ मोल्स। तो आपकी बार अगर मैंने बोला find, find mass of 4.5 mole, 4.5 mole of water, इसी क्वेश्चन को मैंने रिवर्स कर दिया। अब की बार मैंने इसी, अ, क्वेश्चन में जो नंबर ऑफ मोल्स आपने फाइंड किया है उसी को मैंने दे दिया और आपसे मास पूछ लिया, तो फिर से वही फॉर्मूला लगाने वाला हूं। Number of moles is equal to given mass upon molecular mass. Number of moles मालूम है मेरे पास 4.5 है, गिवन मास नहीं मालूम, मॉलिक्यूलर मास वाटर का हमने अब रट लिया है 18 है, बार बार यूज होगा। क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, डब्ल्यू ले जाएँगे और वो हमें 81 ग्राम निकल कर आ जाएगा, बात खत्म। बताइए किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं ना, डन है, ठीक है। चलिए तो अब एटम के टर्म्स में, यस एटम के टर्म्स में बता देता हूं। अब मैं आप लोगों को थोड़ा सा एटम्स के टर्म में समझा देता हूं। तो फिर से वही बिल्कुल सेम, बिल्कुल सेम चीज है, एटम्स के टर्म में कोई अलग चीज नहीं है। आपको मैंने बोला, uh, something like this, uh, calculate, calculate number of atoms, number of या फिर number of mole, number of mole in, in fifteen point, in fifteen point कितना हो जाएगा, चलिए 15 के जगह 18 ले लेते हैं, इजी होगा कैलकुलेशन और कुछ नहीं, आपको उसी हिसाब से दिया जाएगा, टेंशन मत लीजिएगा। Zero six six into ten to the raise power twenty, uh, four कर देते हैं, फोर कर देते हैं, टिड़िंग टिड़िंग करके 4 कर देते हैं। इन एटम्स ऑफ, ऑफ, चलिए मॉलिक्यूल्स कर लेते हैं, molecules, molecules of carbon dioxide, बात खत्म, ठीक है। तो कार्बन डाइऑक्साइड के इतने मॉलिक्यूल्स हैं तो मेरे को मालूम करने का है, तो मेरे को, मेरे को मालूम करने का है वो कितने मोल्स के इक्वल हैं, उसमें कितने नंबर ऑफ मोल्स होंगे। समझ में आ रही होगी बात, डन है। चलिए तो देखिए नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला क्या होता है, given number of atom upon में एवोगाड्रो नंबर। कोई दिक्कत भाई नहीं। तो गिवन नंबर ऑफ एटम्स नहीं मालूम, क्या मालूम है sir, six point zero six six into ten to the raise power twenty four divided by में, यस डिवाइडेड बाय में क्या, चलो देख लेते हैं, एन ए, हाँ, एन ए मालूम है अपने को 6.23। देखिए ये, ये वाली चीज इससे जब वो कैंसिल आउट करेंगे तो बिल्कुल एग्जैक्ट 3 से कैंसिल होगा। अगर आपको ना समझ में आता हो इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए तो आप क्या करना, डेसिमल के बाद वाली वैल्यू को इग्नोर मारना, सिर्फ इनसे कैंसिल कर लेना, बात खत्म, है ना। आपको उसी उसी हिसाब से दिया हुआ रहेगा, टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। चलिए ओके, तो अब बात आती है सर इससे इसको कैंसिल करेंगे कितना बचेगा, अरे दस बचेगा। बताओ कैसे, ये देखो टेन की पावर ट्वेंटी फोर है, ये कितना टेन की पावर ट्वेंटी थ्री है, बेस सेम होता है पावर माइनस होता है, टेन की पावर वन हो जाएगा, टेन की पावर वन मतलब टेन, तो थ्री इंटू टेन कितना बचा, कितना हो गया मतलब thirty, so thirty mole is your answer. समझ में आई ना बात, डन है। अब इसी क्वेश्चन में फिर से वही चीज है, ये वाली चीज तो आपको हमेशा पता होगा, तो क्वेश्चन कैसे बनाएँगे ये, या तो ये देंगे और ये पूछ लेंगे, या फिर ये देंगे तो ये वाला पूछ लेंगे भाई, समझ में आ रही है बात। अब इसी क्वेश्चन को मैं रिवर्स करके समझाता हूं, ऐसे करके, find, find number of atoms, find number of atoms in, in thirty mole, in thirty mole of carbon dioxide. अब देखिए नंबर ऑफ मोल्स मैंने दे दिया आपको, नंबर ऑफ मोल्स मैंने आपको दे दिया है, उसके जगह मैं क्या रख दूँगा, देखिए गिवन मास के टर्म में लिख रहा हूं मैं, गलत कर रहा हूं मैं, एटम्स के टर्म में लिखना है क्योंकि हमें एटम्स निकालने हैं, तो number of atoms divided by मैं एवोगाड्रो नंबर। अब मोल्स के जगह मैं थर्टी रखूँगा, ठीक है, नंबर ऑफ एटम्स आपको नहीं मालूम निकालने का है, और एवोगाड्रो नंबर एवोगाड्रो नंबर रखूँगा मैं, खत्म बात। क्या इतनी बात समझ में आ गई, डन है। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करना तो आता ही होगा, कर दे भाई, इसके नीचे वन, इसे इसको करेंगे तो एन आ जाएगा, इसे इसको करेंगे थर्टी से कितना आ जाएगा, वैसे जब इसे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो एक सौ अस्सी आ जाएगा, ऐसे करके वन एटी इंटू में जीरो टू टू और इंटू में ten to the raise power twenty three, जब ऐसे मल्टीप्लाई करेंगे, जब थर्टी से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तब। अब डेसिमल यहाँ पे आप रख सकते हैं, लेफ्ट साइड लाएँगे तो एक डेसिमल बढ़, वो पावर बढ़ जाता है, तो eighteen point zero two two हो जाएगा into ten to the raise power twenty four हो जाएगा, इतने एटम्स आ जाएँगे, मॉलिक्यूल्स मतलब। यहाँ पे भी मुझे मॉलिक्यूल्स लिखने चाहिए था क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड मॉलिक्यूल्स है, ठीक है ना, तो आपसे यहाँ पे मॉलिक्यूल्स निकलवाएँगे, टेंशन मत लीजिए, कोई दिक्कत है भाई यहाँ तक, ठीक है ना। अब एक ऐसा क्वेश्चन देता हूँ जहाँ पे आपको थोड़ा सा सोचने की जरूरत पड़ेगी, यस, जहाँ पे आपको थोड़ा सा सोचने की जरूरत पड़ेगी। जैसे कि हमने आपसे बोला फाइंड, फाइंड, अच्छा बेटा, find, find number of atoms, number of atoms, number of atoms in sodium, of sodium, number of atoms in, in 46 gram of sodium, 46 gram of sodium. अब ये है ना क्वेश्चन, देखिए बहुत अच्छे तरीके से समझिएगा। आपको क्या बोला, कोई भी क्वेश्चन आए सबसे पहले दोनों फॉर्मूला को लिख दो।
ती, तीसरा भी लिख सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, बट ज़्यादातर आपको यही वाली चीज़ जो है वो देखने को मिलेगा, यही वाला फॉर्मूला ज़्यादा फ्रिक्वेंटली यूज होते हैं ये दोनों, ठीक है। ओके, अब यहाँ पे आप चीज़ों को समझिएगा। हमसे बोला है नंबर ऑफ एटम्स कैलकुलेट करने के लिए और हमें दे दिया है इन्होंने क्या, मास। अब ये तो गलत, गलत बात है ना भाई, मास देके आप नंबर ऑफ एटम्स पूछ रहे हो, कोई दिक्कत नहीं, हमें इन दोनों फॉर्मूले को यूज करने की जरूरत पड़ेगी। सबसे पहला काम क्या करूँगा मैं, नंबर ऑफ मोल्स निकालूँगा, मास के टर्म में ही निकालूँगा। तो नंबर ऑफ मोल्स का फॉर्मूला हो गया given mass upon molecular mass, क्योंकि गिवन मास दिया 46, मोलिकुलर मास क्या आएगा, क्योंकि एटम, अ, सोडियम अकेला दिया है तो उसका 23 होता है, तो नंबर ऑफ मोल्स कितना हो गया डिवाइड करने के बाद 2। अब देखिए नंबर ऑफ मोल्स आ गया ना, अब मैं एटम्स निकाल सकता हूँ। टारगेट रखिए हमें निकालना क्या था, number of atoms. Number of atoms निकलेगा इसी फॉर्मूले से क्योंकि इसी में है ये। अब उसके लिए मुझे क्या चाहिए, नंबर ऑफ मोल्स चाहिए था, तो उसके लिए आपको यहाँ पे मास के टर्म में चीजें गिवन थी। तो मास के टर्म में हमने पहले मोल्स निकाल लिए और उस मोल्स का यहाँ पे रखने के बाद हमने एटम्स निकाल दिए। समझ में आई ना, अभी निकाला नहीं, अब निकाल लेंगे। तो number of moles is equal to number of atoms divided by Avogadro number. कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं ना। चलो अब मैं क्या करूँगा, नंबर ऑफ मोल्स हमारे पास कितने हैं, 2 हैं, नंबर ऑफ एटम्स निकालने हैं, एवोगाड्रो नंबर अपने को मालूम है, तो मैं यहाँ पे पुट कर लूँगा 6.022 और इंटू में ten to the raise power 23 atoms. कोई दिक्कत नहीं ना। चलो क्रॉस मल्टीप्लाई करते ही आपको मिल जाएगा एन की वैल्यू, वो हो जाएगा 12.044 इंटू में ten to the raise power 23 atoms. कोई दिक्कत यहाँ तक, डन है, ग्रेट। चलिए तो अभी तक मैंने आप लोगों को नंबर ऑफ मोल्स की जो कंडीशंस थी वो सारी चीजें क्लियर करवा दिया है। समझ में आ रही होगी बात, ठीक है, ठीक है। तो हो सकता है यहाँ पे आप लोगों को numericals की प्रैक्टिस करने में, वैसे तो मैंने आपको जो कंसेप्ट बताया आप लगाएँगे, no doubt you will be able to solve, फिर भी अगर आप लोगों को लगता है कि numericals में प्रॉब्लम है तो कमेंट करके बताइएगा। और इसके अलावा भी अगर किसी को फिर भी समझ में नहीं आता, लाइक यूट्यूब पे देख लिया वीडियो फिर भी प्रॉब्लम है numericals को सॉल्व करने में, तो आप लोगों के लिए एक छोटा सा है पर्सनल क्लास के लिए, and this will be paid, क्योंकि एक पर्सनल टाइम दूँगा मैं आप लोगों को, तो उसके लिए मुझे भी कुछ ना कुछ बनता है भाई, मेरे टाइम की कीमत होनी चाहिए कुछ ना कुछ, ठीक है ना। मैं अपना टाइम एनर्जी सब कुछ लगाऊँगा। तो पर्सनल क्लास आप ले सकते हैं, उसके लिए आपको करना कुछ नहीं है, seven four two eight five two five six six nine पे आपको क्या करना है, व्हाट्सअप करना है और उसके बारे में सारी डिटेल आपको मिल जाएँगे, ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं और आगे हमारे पास एक छोटा सा टॉपिक है जिसको हम वेपर डेंसिटी के नाम से जानते हैं। तो देखिए वेपर डेंसिटी होता क्या है, सबसे पहले तो आपको यही चीज समझनी पड़ेगी, ठीक है ना, यही चीज आपको समझनी पड़ेगी, ठीक है, ओके। चिड़िंग करके देखिए वेपर डेंसिटी जो है वो एक रिलेटिव डेंसिटी की बात कर लेते हैं, और किसी भी चीज का डेंसिटी आप ऊपर रखिए और नीचे आपको रखना है आपके पास डेंसिटी किसका, हाइड्रोजन गैस का, H2 का, डायटोमिक फॉर्म का। डेंसिटी की बात कर रहे हैं कि नीचे किसका रखना है आपके पास, हाइड्रोजन गैस का, तो उसी चीज को हम कहते हैं उसकी वेपर डेंसिटी, ठीक है।
डेंसिटी को अगर वॉल्यूम में अगर ध्यान रखेगा, दो गैस अगर मैं लेता हूँ जो कि इक्वल वॉल्यूम होंगे, इक्वल वॉल्यूम में लूँगा तो डेंसिटी का फॉर्मूला होता है मास एम वन ले लेता हूँ, वॉल्यूम सेम रखूंगा, मास इसका एम टू ले लेता हूँ, वॉल्यूम सेम रखूंगा, वॉल्यूम से वॉल्यूम कैंसिल हो जाएगा तो मेरे पास बचेगा एम वन अपॉन में एम टू। तो वेपर डेंसिटी का जो फॉर्मूला निकल कर आया वो एम वन अपॉन में एम टू। अब ध्यान रखेगा, इसका अगर मास एम होगा तो हाइड्रोजन डायटोमिक के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है तो उसका डबल होगा उसके मास का, एक एटम का और इसका डबल होगा हमेशा हमेशा हमेशा। समझ में आ रही है ना बात? तो अच्छा, ये वाली चीज़ है पहले के कन्वेंशन के हिसाब से, इसको ऐसे मत कीजिए, इसको थोड़ा सा ऐसे समझ लीजिए, ऐसे समझ लीजिए। ये जो एम वन मास हुआ और ये वाला जो एम टू मास हुआ वो क्या होने वाला है आपके पास, ये वाला डायटोमिक के फॉर्म में होता है तो इसको हम डबल कर लेते हैं, तो टू एम टू कर लेना, आपको डबल कर लेना। और ये M one upon M two जो बचा, मतलब मास ऑफ पहले वाले गैस का और नीचे मास ऑफ हाइड्रोजन का, इसको पूरे को हम कहते हैं मॉलिक्यूलर मास। ये रिलेटिव के हिसाब से रखा हुआ है, molecular mass, molecular mass divided by में टू। ठीक है, धन्यवाद। देखिए अगर किसी को कुछ समझ में नहीं आया तो ज़्यादा टेंशन मत लीजिएगा, ये जो फॉर्मूला निकला है एक बड़ा काम का है। मॉलिक्यूलर मास आपको निकालने के लिए डबल कर देना है वेपर डेंसिटी का, बस आपको इतना याद रखना है क्योंकि आपको मॉलिक्यूलर मास की जरूरत पड़ेगी। ठीक है ना, आपको मॉलिक्यूलर मास की जरूरत पड़ेगी, ठीक है ना। तो ओवरऑल ये था आपके पास। ज़्यादा क्वेश्चन इस पे ज़्यादा फ्रिक्वेंटली नहीं बनते हैं, जो क्वेश्चंस फ्रिक्वेंटली बनते थे वो मैंने आपको समझाया, नंबर ऑफ मोल्स वाले पे बनते हैं, बहुत ही अच्छे तरीके से समझिएगा। और हमारे पास अगली वीडियो के जो टॉपिक होने वाले हैं वो होगा, बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, empirical formula and molecular formula. तो I hope आप लोग अगली क्लास के लिए बेसब्री से इंतजार करेंगे क्योंकि उसमें मैं आपको बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सप्लेन करूंगा empirical formula and molecular formula. तो उम्मीद करता हूं आप सभी को समझ में आया होगा, और अगर ऐसा है तो फटाफट वीडियो को लाइक करके सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को। चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, प्रैक्टिस करते रहिएगा। जय हिंद।